नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, रोज़ सुबह की चाय में चुटकी भर इन पत्तियों के चूर्ण को लेने से दूर रहती हैं 300 बड़ी बीमारियाँ। ये हम नहीं, आयुर्वेद कहता है। जानिए कैसे इन चमत्कारी पत्तियों के बारे में। आयुर्वेद में सहजन से 300 रोगों का उपचार संभव है। सहजन की फलियों की सब्जी से आप जरूर परिचित होंगे, पर हम में से कम ही लोगों को इस पेड़ के बाकी हिस्सों की महत्ता के बारे में पता है। मोरिंगा या सहजन पूर्वी चिकित्सा पद्धतियों में मधुमेह, हृदय रोग, अर्थराइटिस जैसे कई गंभीर रोगों से बचाव और रोकथाम के लिए उपयोग किया जाता है। अत्यंत गुणकारी और पोषक सहजन अब पूरी दुनिया में सुपर फूड के नाम से भी प्रचलित हो रहा है। अब आइए जानते हैं कैसे करें सहजन का उपयोग। मोरिंगा के इन लाभों को अगर आप अपने जीवन में उतारना चाहते हैं तो इसके पत्तों को सुखाकर पीस लें और रोज़ हर्बल टी में डालकर पिएं। हालांकि इसके कोई भी दुष्प्रभाव नहीं देखे गए हैं, पर सावधानी के तौर पर इसे एक दिन में एक चम्मच से ज़्यादा न लें। मोरिंगा के बीज विशेष स्थितियों में ही उपयोगी किए जाते हैं, इसीलिए इसके प्रयोग पर चिकित्सक का मार्गदर्शन अवश्य लेना चाहिए। अब जानते हैं इसके अद्भुत फायदों के बारे में। मोरिंगा विटामिन, खनिज और अमीनो अम्लों की खदान है। इसका सेवन आपके शरीर में vitamin A, C, E, calcium, potassium और प्रोटीन की ज़रूरत को पूरा करता है। मोरिंगा की पत्तियों, फूलों और बीजों में भरपूर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। यह एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर में फ्री रेडिकल्स को कम कर कैंसर, अर्थराइटिस जैसी गंभीर समस्याओं से बचाव करते हैं। हम में से शायद कुछ ही लोग जानते होंगे कि शरीर में लंबे समय तक सूजन रहने से मधुमेह, हृदय रोग, सांस लेने में तकलीफ जैसी बीमारियां शरीर को घेरने लगती हैं। मोरिंगा का नियमित सेवन सूजनकारी तत्वों को कम करता है। इसकी पत्तियों का काढ़ा पीने से कोशिकाओं की सूजन जल्द ही ठीक हो जाती है। मोरिंगा की पत्तियां विशेषकर दिल के लिए बहुत अच्छी होती हैं। यह रक्त में लिपिड की मात्रा संतुलित रखती हैं, रक्त वाहिकाओं में अवरोध पैदा नहीं होने देती हैं और कोलेस्ट्रॉल बढ़ने नहीं देती हैं। अपने विशेष गुणों के कारण मोरिंगा मानसिक सेहत और ज्ञान अर्जित करने की शक्ति को बढ़ाता है। इसमें मौजूद विटामिन तंत्रिका कोशिकाओं को खत्म करने वाले कारकों को हटाता है तथा दिमाग के विभिन्न भागों के बीच संतुलन बनाता है। मोरिंगा के फूल और पत्तियों में पॉलीफिनोल भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। यह शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर कर लीवर को सेहतमंद रखता है। मोरिंगा के पत्ते रक्त में बढ़ी हुई शर्करा की मात्रा को घटाते हैं, लिपिड की मात्रा संतुलित करते हैं, मधुमेह से लड़ने में मदद करते हैं तथा कोशिकाओं को क्षतिग्रस्त होने से बचाते हैं। मोरिंगा में संक्रमण से लड़ने के गुण होते हैं जो हमारे शरीर को कई जीवाणु और शुक्राणुओं से बचाता है। यह कई चर्म रोगों के कारक फफूंद तथा मूत्राशय के संक्रमण के कारक बैक्टीरिया के विरुद्ध असरदार है। किसी भी तरह की चोट पर मोरिंगा की पत्तियों का लेप लगाने से खून बहना तुरंत बंद हो जाता है तथा घाव जल्द ही ठीक हो जाता है। यह उन लोगों के लिए विशेषकर लाभदायक है जिनकी चोटें जल्दी ठीक नहीं होती हैं और तकलीफ देह होती हैं। तो देखा दोस्तों, आप सभी ने ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।